सुधांशु जी से एक जवाब ले लेने दीजिए।
फिर अंजना अंजना जी, मैं फिर कहूंगा, मैं फिर कहूंगा कि दो दर्जन से ज्यादा जो पार्टियां थी वो कहां चली गई आज?
अब सुधांशु जी से जवाब लेने दीजिए। सुधांशु जी, आखिर ये स्वाभिमान यात्रा त्रिपुरा में, क्या अब bjp को भी एहसास हो गया है कि हमें इस तरह की यात्राएं निकालकर, और Congress तो कहेगी कि आप लोग सब प्रेरित लग रहे हैं bharat jodo yatra से, त्रिपुरा में आप भी स्वाभिमान यात्रा निकाल रहे हैं और अकाउंटेबिलिटी के लिए ये जो यात्रा निकाल रहे हैं nitish kumar, क्या ये एक अच्छी पहल नहीं है? मुख्यमंत्री लोगों के बीच जाइए तो अच्छी बात होनी चाहिए।
देखिए, अभी आलोक जी ने एक बात जोशो जुनून में क्या बोल दिया। मैं क्यों हिंदी पट्टी की बात करूं, पूरे भारत की बात करूंगा। सही है, जब से rahul gandhi जी केरल से सांसद हुए, याद करिए उनका बयान, केरल आकर मुझे समझ में आया कि वास्तविक मुद्दे क्या होते हैं। उत्तर भारत में तो सब सतही मुद्दे थे, तो सतही लोग हैं हम लोग। अब सतही लोगों की बात क्यों उनको करनी चाहिए, इनको तो गहराई वाली बात करनी चाहिए। शायद इसलिए उन्होंने यात्रा की भी शुरुआत वहां की और इन्होंने कहा कि वहां की नहीं दक्षिण की बात करेंगे। तो मैं यह भी याद दिलाना चाहता हूं, जो rahul gandhi जी ने परसों इंटरव्यू दिया, तो तमिलनाडु के एक अभिनेता जो नेता रह चुके हैं, जो इंटरव्यू ले रहे थे, उन्होंने अपनी पॉलिटिकल पार्टी बनाई थी जिसने तमिलनाडु में चुनाव लड़ा था और 3.2% वोट पाए थे।
हम्म
और Congress पार्टी ने तमिलनाडु के विधानसभा के पिछले चुनाव में 4.2% वोट पाए। तो कितना सुंदर ज्ञान दे रहे थे दक्षिण भारत में भी बैठ के कि 3.2% वोट पाने वाली पार्टी का नेता सवाल पूछ रहा था 4.2% वोट पाने वाली से, और वह सफलता का मूल मंत्र बता रहे थे कि जियोपॉलिटिक्स कैसे हो सकती है। हाँ, अब अगर हम यात्राओं की बात करें अंजना जी, तो स्वतंत्रता के बाद यदि यात्राओं ने केवल देश के मुद्दे को लेकर यात्रा की गई, किसी नेता के व्यक्तिगत मुद्दे को लेकर नहीं, और जिन्होंने वाकई भारत का भवितव्य बदल दिया। एक उन्नीस सौ तिरपन में जब श्यामा प्रसाद मुखर्जी जी यात्रा लेके गए थे और उन्हें रोक दिया गया था जम्मू कश्मीर के बॉर्डर पे, और उसके बाद ही एक विधान एक निशान एक प्रधान का विषय समाप्त हुआ। उन्नीस सौ बानबे में जब स्वतंत्र भारत के इतिहास में ऐसी स्थिति आई कि 1989, 90 और 91 तीन ऐसे वर्ष हो गए जब जम्मू कश्मीर में 26 जनवरी और 15 अगस्त को भी राज्यपाल झंडा नहीं फहरा पा रहा था, तब डॉक्टर मुरली मनोहर जोशी जी हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष थे, उन्होंने यात्रा निकाली और जिसके संयोजक युवा नेता के रूप में वर्तमान प्रधानमंत्री मोदी जी थे। और 1990 की यात्रा जो आडवाणी जी के नेतृत्व में निकली थी, और उसने भारत के इतिहास की पॉलिटिकल केमिस्ट्री भी चेंज हो गई, भारत में सांस्कृतिक सामाजिक जागरण भी आ गया, और जिस उद्देश्य के लिए था पूरा समाज उस उद्देश्य के साथ जिसका हम समर्थन करने खड़े हुए तो पूरा आ गया। इसलिए हम कहना चाहते हैं यदि यात्राओं की बात है, ये कहना कि किसने किससे सीखा है, तो वास्तविकता में सीखने की स्थिति तो देखा जाए तो हाल के वर्षों में जितनी भी यात्राएं नहीं है वो तो भारतीय जनता पार्टी ने हमेशा राष्ट्रीय मुद्दों को लेकर किया और महत्वपूर्ण मुद्दों को लेकर किया, और जिस मुद्दे को लेकर हमने यात्रा की है उस मुद्दे ने भारत की राजनीति में युगांतर स्थापित किया है। हाँ, इनकी यात्राएं हैं जहां तक देखिए जो अपने उद्देश्य से थोड़े भटके हुए थे, परंतु मैंने जो पहले भी कहा अंजना जी, ये यात्रा भाजपा के लिए थी नहीं, ये तो सहयोगी दलों को हैसियत दिखाने के लिए थी, क्योंकि बहुत सारे लोग आके अपने मसल फ्लेक्स करने लगे थे, जिसमें ममता जी थी, nitish kumar जी थे, केजरीवाल जी थे, शरद पवार जी थे, हाँ भाई हम भी राष्ट्रीय नेता हैं।
हम्म
तो Congress ने यात्रा निकाल के दिखा दिया कि कन्याकुमारी से कश्मीर तक हम तो हैं जनाब, आप हो कहां? तो एक प्रकार से उन्होंने उनकी हैसियत दिखाई। तो जो क्षेत्रीय दल है वो भी कह रहे हैं चलो भाई हम भी दिखाने का प्रयास करते हैं। तो ये और कुछ नहीं है, क्षेत्रीय दलों को समझाने या यूं कहे डराने के लिए यात्रा थी।
केसी त्यागी जी,
अब इन दोनों के बीच में प्रतिस्पर्धा है।
प्रतिस्पर्धा की शुरुआत हो गई है क्या Congress पार्टी से?
अंजना जी कहे तो छोटा सा उत्तर दे दूं।
एक बार केसी त्यागी जी बोल ले, सबको एक एक बार शुरुआती बोल ले, फिर आ रही हूं आपके पास। केसी त्यागी जी, और आपका तो एक लंबा राजनीतिक अनुभव रहा है जेपी से लेकर आज तक। अब सवाल आपसे सीधा करूंगी, इधर उधर कहे बिना, जो वो कह रहे हैं सुधांशु जी, क्या इस बात में सच्चाई है? क्या प्रतिस्पर्धा की नौबत आ गई है? क्योंकि Congress को ही दरकिनार करके at the expense of Congress ये क्षेत्रीय पार्टियों ने अपनी जगह बनाई है भारतीय राजनीति में। क्या इसीलिए आप यानी जेडीयू bharat jodo yatra से किनारा कर रहे हैं और Congress Samadhan Yatra यानी नीतीश बाबू की यात्रा से किनारा कर रही है?
अंजना जी, हमने तो सबसे पहले हमारी जो यात्रा थी वो 2005 में हमारे मित्र सुधांशु त्रिवेदी जी की पार्टी के साथ थी।
हम्म।
जब बिहार में कोई सरकार नहीं बन पाई थी, बहुमत रहते हुए भी जो वहां के उस समय के तत्कालीन गवर्नर थे बूटा सिंह जी, उन्होंने विधानसभा भंग कर दी थी। हम राष्ट्रपति के यहाँ अभिवादन लेकर के अभिनंदन लेकर के आए थे, आवेदन लेकर के आए थे। तो यात्राओं का एक लंबा इतिहास है। मैं थोड़ा सा मैं बताऊं कि इतिहास की कई ये दर्शकों के लिए भी जरूरी है और मेरे आपके लिए भी। दुनिया की पहली यात्रा जो है वो पैगंबर ने की है, मक्का से मदीना। दूसरी यात्रा हिंदू धर्म पर जब संकट था, शंकराचार्य जी ने की थी कन्याकुमारी से ही। तीसरी यात्रा माओ से तुंग की है, जिसे लॉन्ग मार्च कहते हैं। चौथी गांधी जी की है जो दांडी मार्च है। तो सुधांशु जी तीन यात्राओं का जिक्र कर रहे थे, मैं थोड़ा और बढ़ा रहा हूं। चंद्रशेखर जी की पदयात्रा है, वो किसी पार्टी या व्यक्ति के लिए नहीं थी। फिर वाईएसआर की हुई पूना से नागपुर शरद पवार जी ने की। और जिस रथ यात्रा का जिक्र मेरे मित्र कर रहे हैं वो अकेली या पदयात्रा है जिसमें हिंसा भी हुई, जिसमें वायलेंस हुआ।
हम्म।
जहां जहां भी आडवाणी जी गए 1990 में कोई शहर नहीं था जहां पे कर्फ्यू ना लगा हो। उस समय हमारे नेता मुलायम सिंह यादव जी उत्तर प्रदेश में मुख्यमंत्री थे और जनता पार्टी का राज था। लिहाजा इन जो, जो वैचारिक तौर पर पदयात्राएं हैं उनमें से मैंने कुछ का जिक्र किया। Congress की पदयात्रा से ना हमारा कोई प्रतिस्पर्धा है, ना हमारा कोई विद्वेष है। हम कई अवसरों पे पहले भी कह चुके हैं कि Congress पार्टी का भी जो राष्ट्रीय विकल्प बनना है भारतीय जनता पार्टी का, उसमें Congress पार्टी की भी एक महती भूमिका है। और ये विपक्ष की एकता के लिए यात्रा नहीं है, ये आलोक शर्मा जी भी क्लियर कर चुके हैं और Congress पार्टी के नेता भी। राज-, rahul gandhi जी का जो मैंने वक्तव्य पढ़ा है कि जनता के मन में डर है, इसीलिए उस डर को दूर करने के लिए इन्होंने bharat jodo yatra शुरू की है। नीतीश जी की जो वर्तमान यात्रा है वो Samadhan Yatra है कि क्या पिछले 18 वर्षों में मेरे द्वारा जो या मेरी सरकारों के द्वारा, जिसमें सुधांशु जी की पार्टी भी शामिल रही है और अब Congress पार्टी भी शामिल है, क्या जनता की इच्छा और अपेक्षाओं पर हम खरे उतरे हैं कि नहीं है? जो नीतियां हैं जनता के द्वारा उसका आंकलन किया जाना है। ये जन जागरण भी है। हाँ, बिहार की पदयात्रा के बाद nitish kumar जी राष्ट्रीय स्तर पर भी सक्रिय होंगे। क्षेत्रीय दलों से भी हमारे रिश्ते रहे, क्योंकि कोई दो चार महीने की तो हमारी पार्टी है नहीं। आज पार्टी छोटी हो सकती है, इस पार्टी ने छह छह प्रधानमंत्री दिए हैं। मोरारजी भाई इसके रहे हैं, चरण सिंह जी इसके रहे हैं, चंद्रशेखर इसके रहे हैं, वीपी सिंह इसके रहे हैं, देवागौड़ा इसके रहे हैं, गुजराल साहब इसके रहे हैं।
हम्म।
तो ये कोई मोहल्ले की पार्टी भी नहीं है और इसकी लंबी विरासत है। आजादी की लड़ाई में गांधी, जवाहरलाल और सरदार पटेल के बाद <clears throat> जो सबसे ज्यादा क्रांतिकारी नेतृत्व था Congress पार्टी के अंदर, वो समाजवादियों का था। चाहे आचार्य नयनदेव थे, डॉक्टर लोहिया थे, जयप्रकाश नारायण थे। तो उसी को मैं <clears throat> आगे बढ़ाते हुए कहना चाहता हूं कि विपक्ष की जब तक संपूर्ण एक, उसी का एक्सप्लेन कर रहा हूं मैडम, बताइए ना क्या आपका कैटेगरिकल सवाल है, बताइए।
सर, पर मेरे सवाल का जवाब नहीं मिला सर। मेरा कैटेगोरिकल सवाल यह है सर कि आप क्यों परहेज कर रहे हैं bharat jodo yatra से और वो क्यों परहेज कर रहे हैं Samadhan Yatra से, जबकि सरकार एक, यात्राएं अनेक क्यों एक ही राज्य में?
रा, rahul gandhi जी स्पष्ट कर चुके हैं कि विपक्ष की एकता करने के लिए ये यात्रा नहीं है। जनता के मन में जो भय बैठा हुआ है सरकार की वर्तमान नीतियों से, उसको लेकर के वो भारत को जोड़ना चाहते हैं।
हम्म।
हमारा जो यात्रा है बिहार की, ये पहली नहीं है, तेरहवीं यात्रा है। अब आप कहेंगे तेरहवीं यात्राओं में Congress पार्टी क्यों नहीं आई? लिहाजा मैं कहना चाहता हूं, <clears throat> जो सवाल आप पूछना चाहती हैं, इन यात्राओं के बाद विपक्ष की एकता के भी प्रोग्राम होंगे, आपको भी जानकारी मिलेगी। आपके साथ मैं भी कहीं ना कहीं, जैसे पिछली बार आपने बुलाया था कर्तव्य या कौन से मार्ग पर, मैं भी आपके साथ हाजिर हूंगा।
हम्म। हाँ। ठीक।
वर्तमान में सब दलों की अपनी अलग-अलग यात्राएं हो सकती हैं।
ठीक है।
हाँ, विपक्ष को एकत्रित करना rahul gandhi जी का भी मिशन है और हमारा भी मिशन है।
ठीक है।
और जब तक क्षेत्रीय राष्ट्रीय दल इकट्ठे नहीं होंगे, भारतीय जनता पार्टी जैसी सशक्त पार्टी को पराजित करना चुनाव में आसान नहीं होगा।
ठीक। ठीक है।